नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान में जो भर्ती परीक्षाएं हैं जिनके एग्ज़ाम होना अभी बाकी है, अपकमिंग एग्ज़ाम डेट्स को लेकर, और मुख्य रूप से हम इस वीडियो में तीन भर्तियों की परीक्षा तिथि को लेकर आपसे चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले REET exam को लेकर पटवारी, ठीक है, और तीसरा एग्ज़ाम है हमारा सबसे महत्वपूर्ण है पुलिस कांस्टेबल। एग्ज़ाम की डेट से संबंधित क्या अपडेट है और आप सभी को क्या करना चाहिए, सभी बिंदुओं पर इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं। सर सबसे पहले आज की जो न्यूज़ आई है उसको लेकर पहले आपको मैं जानकारी देना चाहूँगा, फिर एग्ज़ाम की डेट क्या रहेगी, क्या अपडेट है और आपको क्या करना चाहिए जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, उससे आपको नुकसान नहीं होगा। रीट पर भी हम चर्चा करेंगे। देखिए, बड़ी चुनौती, दोनों एग्ज़ाम्स को मिलाकर करीब 30 लाख उम्मीदवारों को होना है शामिल। दोनों एग्ज़ाम से लेकर यहाँ मतलब है कांस्टेबल और पटवारी भर्ती में, दोनों में अगर संख्या की बात करते हैं तो लगभग 30 लाख उम्मीदवार इस दोनों एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं। अब सबसे पहली बात आती है कि पहले कौन सा एग्ज़ाम होगा। तो देखिए, आपको पता है कोरोना की वजह से कांस्टेबल एग्ज़ाम को आगे जो इसकी परीक्षा तिथि है उसको स्थगित करना पड़ा। मई में एग्ज़ाम होने वाला था, लेकिन कोरोना की वजह से आप भली भांति इस स्थिति से अवगत हैं। अभी तक फ़िलहाल कोई भी एग्ज़ाम डेट को लेकर कोई चर्चा नहीं है। पहले न्यूज़ पर चर्चा करते हैं, फिर आगे सभी बिंदुओं पर बात करेंगे। कांस्टेबल और पटवारी भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों की बड़ी संख्या बनी रुकावट। देखिए यहाँ देखिए, कोरोना वायरस की वजह से कई प्रतियोगी परीक्षाएं सरकार के लिए मुसीबत बन सकती है। सोशल डिस्टेंस डिस्टेंसिंग के नियमों की पालना बड़ी चुनौती होगी। पुलिस विभाग की ओर से होने वाली कांस्टेबल भर्ती में 16 लाख और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की पटवारी भर्ती में 13 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। दो साल पहले जब कोरोना नहीं था तब भी इतने ही अभ्यर्थी इतने ही अभ्यर्थियों वाली दो परीक्षाएं सरकार के लिए चुनौती बनी थी। ठीक है सर, कांस्टेबल भर्ती 2018 में दो दिन चली थी और एलडीसी भर्ती 2018 में एक महीने तक हुई थी। आपको पता है तीन चार पारियों में एग्ज़ाम हुआ था और वही स्थिति अब है। अभी दसवीं बोर्ड परीक्षा में 12 लाख छात्र हैं। इसके आयोजन को लेकर भी सरकार असमंजस में फंसी हुई है। और यहाँ देखिए, अब यहाँ पे बात करता हूँ मैं अधिक वीक्षकों की ज़रूरत। केंद्र बढ़ने पर अधिक वीक्षक चाहिए होंगे। जिले में केंद्र नहीं मिले तो ब्लॉक स्तर पर भी केंद्र बनाने होंगे। नकल रोकने के लिए पुलिस विभाग को पुलिस विभाग और बोर्ड को कोरोना से बचाव की गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए नया प्लान बनाना होगा। देखिए यहाँ पर दो मुसीबतें हैं, एक तो इतनी ज़्यादा संख्या में विद्यार्थी हैं और दूसरा कोरोना को भी ध्यान में रखना होगा। समझ रहे हो आप बात, तीस लाख विद्यार्थी हैं सर, एक तो अपने आप में सेंटर का मैनेजमेंट बिठाना भी एक चुनौती का काम है और कोरोना को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन को फॉलो करते हुए सेंटर पर एग्ज़ाम करवाना। तो यहाँ पर इस न्यूज़ में यही कहा गया है कि ये चुनौती है सरकार के लिए कि ये एग्ज़ाम कैसे करवाए जाए। अब रही बात सबसे ज़्यादा समस्या जो आ रही है इस एग्ज़ाम, जो ये आज की न्यूज़ आई है सर, जयपुर की न्यूज़ है, भास्कर की। इस न्यूज़ को देखकर ज़्यादातर विद्यार्थी ये सोच रहे हैं कि अभी तो शायद एग्ज़ाम नहीं होगा, शायद इस साल एग्ज़ाम ही ना हो। लेकिन मैं आप सभी से यही कहूँगा दोस्तों, अगर एग्ज़ाम हो गया तो आप सभी को ये लग रहा था इतने दिनों से कि लॉकडाउन नहीं हटेगा नहीं हटेगा, लेकिन सरकार ने हटा दिया ना, नाम का लॉकडाउन बचा है मित्रों, और धीरे धीरे सभी कार्यों में ढील दी जा रही है। और एक स्थिति जब ऐसी आएगी कि सरकार को फिर एग्ज़ाम भी करवाना होगा और फिर वो कोरोना के साथ ही एग्ज़ाम होगा सर आपका। तो मैं आपको वही कहना चाहूँगा कि इस भ्रम में ना रहें कि एग्ज़ाम नहीं होगा इस साल में, इस भ्रम को निकालें और अपनी तैयारी को रेगुलर जारी रखें मित्रों। एग्ज़ाम की डेट अचानक से आ जाएगी और फिर आप कहेंगे कि हमें तो टाइम ही नहीं दिया। अरे अभी आपके पास टाइम है, तैयारी करो सर, ठीक है। फ़िलहाल अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से दोनों एग्ज़ाम की डेट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुई है। एग्ज़ाम की मैं बात करता हूँ कि पहले कौन से एग्ज़ाम होने की संभावना रहेगी। तो अगर संभावना की अगर हम बात करते हैं तो पहले कांस्टेबल एग्ज़ाम होने की संभावना रहेगी सर। ये केवल मैं एक अनुमान बता रहा हूँ सर आपको, क्योंकि मई में इसका एक्सपेक्टेड था पहले एग्ज़ाम होना, तो पहले कांस्टेबल की होने की संभावना रहेगी और फिर पटवारी का एग्ज़ाम, और इसी के साथ बाकी अभी बहुत सारे एग्ज़ाम और है, जैसे लाइब्रेरियन वाला है, बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो भी पेंडिंग है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को एग्ज़ाम करवाने हैं। तो हमारे लिए, आपके लिए उपयोगी बात यही है कि आपको इन न्यूज़ को नेगेटिव में नहीं लेना है और अपनी तैयारी को रेगुलर करते रहना है। अचानक से डेट आ जाएगी और आपको पता है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड 25 दिन पहले भी एग्ज़ाम की डेट दे सकता है, कोई विरोध नहीं होगा इसका, ठीक है, क्योंकि अभी आपको खूब टाइम मिल रहा है, तो अपनी तैयारी जारी रखिए सर, ठीक है। तो इस भ्रांति को अपने दिमाग में से निकालें कि इस साल में नहीं होगा, अरे हो गया तो सर आप क्या करोगे फिर, ठीक है ना। अब बात करता हूँ REET exam को लेकर। जैसे अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, आप सभी को पता है, लेकिन रोज़ाना लगभग शिक्षा मंत्री जी ने काफ़ी बार बोला है कि एग्ज़ाम तो सितंबर में ही करवाएंगे, और फिर से उन्होंने, ये एक दो दिन पहले की न्यूज़ है, शिक्षा मंत्री जी ने बोला है REET exam सितंबर में ही करवाएंगे। और अभी भी कई विद्यार्थी इसी बात को करते हैं कि यार पॉसिबल ही नहीं है, हो नहीं सकता, कोरोना है, इतना अरेंजमेंट कैसे होगा। लेकिन शिक्षा मंत्री जी यही कह रहे हैं मित्रों कि एग्ज़ाम सितंबर में करवाएंगे और आपको यही करना चाहिए, सितंबर को टारगेट लेके अपनी तैयारी करिए। अगर नहीं होता है तो उससे आपको नुकसान नहीं होगा। और फिलहाल का अपडेट यही है, एग्ज़ाम सितंबर में ही होगा और सितंबर को टारगेट लेके अपनी तैयारी शुरू करें। ठीक है मित्रों। और उन्होंने ये भी बोला है, जैसे कई विद्यार्थियों का कहना रहता है कि अभी तो दसवीं के एग्ज़ाम होंगे, कॉलेज के एग्ज़ाम होंगे, बारहवीं के एग्ज़ाम होंगे, तो यहाँ न्यूज़ भी आप देख सकते हैं, दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के लिए सिर्फ दस दिन का वक्त चाहिए हमें। ठीक है सर, उम्मीद है मेरी बातों से आप सभी संतुष्ट होंगे। तो इन दोनों बिंदुओं को, काफ़ी बातें आज हमने की है वीडियो में, तो इन पहलुओं पर, बिंदुओं पर गौर करते हुए, इन बातों को नेगेटिव में न लेते हुए पॉजिटिव वे में लेकर अपनी तैयारी को जारी करें। और कंपटीशन इस बार बढ़ने वाला है, क्योंकि आपको पता है विद्यार्थी दो महीने से, ढाई महीने से घर में ही बैठे हुए हैं और आपको भी पता है घर में बैठा बैठा वो क्या कर रहा है। ऑनलाइन का ट्रेंड बढ़ चुका है इतना, तो सब लगातार तैयारी कर रहे हैं। और इसका इफ़ेक्ट भी आप देखेंगे जब कट ऑफ आएगी ना आपकी, जब रिज़ल्ट आएगा एग्ज़ाम के बाद, तो आपको सॉलिड प्रिपरेशन के साथ मैदान में उतरना है। तो ये अपडेट था एग्ज़ाम डेट को लेकर, और सभी से निवेदन ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी सभी विद्यार्थियों तक पहुंच सके। और अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ऑथेंटिक सही जानकारी के लिए Rajasthan GK store YouTube channel को आप सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और आप मेरी बातों से सहमत हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much.